स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा क्या Auto Blogging करने से हमारा AdSense अप्रूव्ड होता है या फिर नहीं होता है। काफ़ी सारे लोगों का यहाँ पे डाउट है, काफ़ी सारे लोग यहाँ पे कमेंट कर रहे थे, इसके लिए मैं इस वीडियो को लेके आया हूँ और यहाँ पे मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ में बात करने वाला हूँ। फिलहाल अगर हम बात करें तो इसके ऊपर ये जो आर्टिकल आप देख रहे हो, आप लोग को लग रहा होगा कि ये आर्टिकल हम खुद से जो है कि पब्लिश कर रहे होंगे और ये जो एड्स वगैरह आप देख रहे हो, आप लोग को ऐसा लग रहा होगा कि ये एड्स भी जो है कि एक यूनिक आर्टिकल देने के बाद ही ये अप्रूवल हुआ होगा। फिलहाल मैं आपको बता दूं कि ऐसा कुछ भी नहीं है। ये जो है कि यहाँ पे मैं आपको बता दूँ जो भी आर्टिकल आपको देखने को मिल रहे हैं ये सारे आर्टिकल ऑटोमेटिक आ रहे हैं, Auto Blogging के माध्यम से आ रहे हैं, जो कि इस वीडियो में मैं आपको प्रूफ के साथ में दिखाने वाला हूँ। सिंपली अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप आओगे और इसके डैशबोर्ड में आप देख सकते हो यहाँ पे ऑटोमेटिक जो डब्ल्यू पी ऑटोमेटिक प्लगइन है, जिसका नाम मैं आपको Auto Blogging की बात कर रहा हूँ, जिससे हम Auto Blogging करते हैं, उसका कैंपेन आपको रन होते हुए यहाँ पे दिख जाएगा। जितनी भी अगर हम बात करें कैंपेन हमने लगाई है, जैसे कि फाइनेंस का हमने लगा रखा है, ब्लॉग का लगा रखा है, न्यूज़ का लगा रखा है, स्पोर्ट्स का लगा रखा है, करियर का लगा रखा है और वर्ल्ड न्यूज़ का भी हमने लगा रखा है। तो इनमें आप देखोगे तो ये कितनी आर्टिकल 2000 की हमने लिमिट सेट की थी, 2000 आर्टिकल आ चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे 1700 आर्टिकल आ चुके हैं, जो कि आपके सामने लाइव प्रूफ के साथ में मैं आपको बता रहा हूँ। अब जितनी भी चीज़ें आ रही है सब तो ऑटोमेटिक आ रही है। यहाँ पे मैं पोस्ट के ऊपर लेके जाता हूँ, दिखाता हूँ आपको कितना पोस्ट है। यहाँ पे टोटल पोस्ट मेरे हिसाब से 8000 के आसपास में होना चाहिए। मैं आपको यहाँ पे काउंट करके दिखाता हूँ। पोस्ट में आप देखोगे इसके ऊपर काफ़ी हैवी लोड पड़ रहा है। ये देख सकते हो यहाँ पे 8000, यहाँ पे आप देख सकते हो पब्लिश जो आर्टिकल हुई है 7000 आर्टिकल पब्लिश हुई है और 1000 आर्टिकल अभी भी पेंडिंग में है, जो कि आपके सामने यहाँ पे देखने को मिल रही है। ठीक है, इसको आप ध्यान से देखिए, समझिए, ताकि आपको भी हेल्प मिले कि अगर आप Auto Blogging करते हो या फिर फीड के माध्यम से जो है कि कंटेंट लिखते हो। और काफ़ी सारे लोग जो है कि यहाँ पे डाउट करते हैं कि यार ये पॉसिबल नहीं हो सकता, इसके ऊपर अप्रूवल नहीं पॉसिबल हो सकता। काफ़ी सारे लोग एआई के ऊपर भी डाउट करते हैं कि उससे भी अप्रूवल पॉसिबल नहीं है। तो उसको लेके मैं आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ, प्रूफ आपके सामने है। फिलहाल अगर हम बात करें तो यहाँ पे इस वाली वेबसाइट की अगर हम एडसेंस की बात करें, जो कि यहाँ पे देखने को मिल रहा है, इसका एडसेंस यहाँ पे है। अगर आपको ट्रस्ट नहीं है तो वेबसाइट का यूआरएल आप चेक कर लो, चेक कर सकते हो, जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देख सकते हो ये वेबसाइट का यूआरएल है। अगर मैं इसको विजिट करता हूँ तो मैं आपको बता दूँ कि मैं वहीं पे ओपन होऊंगा, जैसे कि फ़िलहाल गलत तरीके से हमने विजिट कर लिया। इस तरीके से अगर मैं विजिट करता हूँ तो आप देखोगे तो सेम वेबसाइट आपको यहाँ पे ओपन होगी, जिसका एडसेंस मैंने आपको दिखाया। फिलहाल ये एड्स वगैरह सारे आ रहे हैं इस वेबसाइट के ऊपर, काफ़ी अच्छी तरीके से ये लोड हो रहे हैं एड्स और काफ़ी ज़्यादा एड्स जो है कि यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं, अलग अलग एड्स हमें देखने को मिल रहे हैं। अब सवाल ये है कि क्या इसके ऊपर जो कंटेंट है वो कहाँ से आ रहे हैं। आप खुद ही अंदाज़ा लगाइए कि हम 7000 जो कि यहाँ पे टोटल 8000 आर्टिकल है, लेकिन उसमें से 7000 आर्टिकल पब्लिश है, तो 7000 आर्टिकल हम कैसे दे सकते हैं यहाँ पे? ऑटोमेटिक आएगा जब भी तो होगा, या फिर हम जो है कि अपने अंदर राइटर बिठा के रखेंगे जब भी तो इतने सारे कंटेंट आएंगे।
ये सारे के सारे डब्ल्यू पी ऑटोमेटिक प्लगइन के माध्यम से आ रहे हैं। अब यहाँ पे सवाल ये है कि इसके माध्यम से अप्रूवल पॉसिबल है? डेफिनेटली पॉसिबल है। जो भी पोस्ट आ रहे हैं, ये जो भी पोस्ट आए हुए हैं, ये सब ऑटोमेटिक आए हुए हैं और इनके माध्यम से ही अगर हम बात करें ये अप्रूवल देखने को मिल रहा है और इनके माध्यम से ही ये अप्रूव्ड हुआ है। बस सवाल ये है रैंकिंग की। तो आप सभी को मालूम है कि Auto Blogging में रैंकिंग बहुत ही डिफिकल्ट चैलेंज हो जाता है। अगर आप उसको रैंक करना चाहते हो तो स्ट्रेटजी को फॉलो करना पड़ता है, एक तरीके को फॉलो करना पड़ता है, ट्रिक्स को फॉलो करना पड़ता है, एक बेहतरीन नीच को सेलेक्ट करना पड़ता है। अब यहाँ पे कुछ गलतियाँ हो चुकी है, मल्टीपल नीच के ऊपर काम किया गया है जिसकी वजह से ये रिस्पॉन्स हमें नहीं देखने को मिला है। अगर यही 8000 आर्टिकल एक सिंगल नीच के ऊपर अगर काम करके लाया गया होता, सिंगल नीच को टारगेट किया होता, किया गया होता, जैसे कि स्पोर्ट्स को ही टारगेट कर दिया गया होता, या फिर अगर हम बात करें करियर को टारगेट कर दिया गया होता, तो डेफिनेटली इस पे रिस्पॉन्स मिलता और इसके अंदर जो डॉलर है अगर हम बात करें वो भी काफ़ी हद तक इंक्रीज़ होता। कुछ समय तक काफ़ी अच्छा जो है कि यहाँ पे थोड़ा बहुत रिस्पॉन्स आया, उसके बाद जो है कि रिस्पॉन्स आना बंद हो गया। तो अभी मैं आपको बता दूं कि अगर आपके मन में ये डाउट है कि Auto Blogging करता हूँ, फीड के माध्यम से आर्टिकल लिखता हूँ या फिर रीराइटिंग करता हूँ तो मुझे अप्रूवल मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, तो इस डाउट को आपको क्लियर करना है क्योंकि आपको अप्रूवल मिलेगा। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी, अगर आपको थोड़ा भी लगा होगा कि ये वीडियो बहुत ही मेरे लिए मज़ेदार थी, तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। सो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, बात करेंगे और टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में। तब तक के लिए thanks for watching, bye bye.